पाठ 26 चित्र वर्णन तथा कहानी लेखन picture description and story writing. चित्रों को देखकर उनका वर्णन करना चित्र वर्णन कहलाता है। चित्र वर्णन के सशक्त उदाहरण चित्र कहानियाँ, कार्टून, कॉमिक्स आदि हैं, जिन्हें बच्चे खूब पसंद करते हैं। हो सकता है बड़े लोग उनको न समझ पाएँ, लेकिन बच्चे अपनी कल्पना शक्ति के बल पर इन चित्रों, कार्टूनों से अपनी नई दुनिया खड़ी कर लेते हैं। कल्पना शक्ति सभी व्यक्तियों में होती है, किंतु वे किसी एक ही वस्तु संदर्भ के आधार पर अलग-अलग काल्पनिक निष्कर्ष तक पहुँच सकते हैं। उदाहरण के लिए, किसी चित्र में यदि भौंकता हुआ कुत्ता दिखाया गया है तो तीन बच्चे इसे अपने-अपने अनुभवों या अपने-अपने ढंग से समझ सकते हैं। यदि बच्चों से पूछा जाए कि चित्र का कुत्ता क्यों भौंक रहा होगा, तो तीनों बच्चों के तीन उत्तर हो सकते हैं। कुत्ता भूखा है, इसलिए चिल्ला रहा है। कुत्ता किसी व्यक्ति पर नाराज़ होकर भौंक रहा है। उसने किसी दूसरे कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनी है, इसलिए भौंक रहा है। इन तीनों में से कौन सा उत्तर अधिक सही है, यह इस पर निर्भर करेगा कि उसके आसपास के परिवेश में अन्य प्राणी उसके साथ किस रूप में व्यवहार कर रहे हैं। वर्णन के लिए जो चित्र दिए जाते हैं, उनमें किसी घटना का वर्णन हो सकता है। कुछ गतिविधियाँ हो सकती हैं, लोगों की विभिन्न भाव भंगिमाएँ हो सकती हैं, कोई प्राकृतिक दृश्य हो सकता है, आदि आदि। अध्यापक छात्रों को चित्र वर्णन करना कैसे सिखाएँ? प्रारंभ में छात्रों को चित्र वर्णन करना सिखाने के लिए यह ज़रूरी है कि चित्र में जो कुछ भी दिखाई दे रहा है, अर्थात स्थितियाँ, गतिविधियाँ, कार्यकलाप, घटनाएँ आदि से संबंधित लघु प्रश्न तैयार किए जाएँ और छात्रों से कहा जाए कि वे इन प्रश्नों के उत्तर चित्र देखकर एक जगह लिख लें। छात्र इन प्रश्नों के उत्तरों के आधार पर आसानी से चित्र वर्णन कर सकेंगे। इस तरह से कुछ अभ्यास कराने के बाद बिना प्रश्नों के चित्र वर्णन कराए जा सकते हैं। नीचे कुछ चित्रों के उदाहरण तथा उनसे संबंधित प्रश्न दिए जा रहे हैं। नमूना एक, बाज़ार की व्यस्त सड़क। चित्र दिखाकर अध्यापक छात्रों से निम्नलिखित प्रकार के प्रश्न पूछें और उनसे कहें कि इन प्रश्नों के उत्तर वे किसी कागज़ पर लिखें। प्रश्न एक, जो स्त्री एक हाथ में कुत्ते को तथा दूसरे हाथ में सामान का पैकेट ले जा रही है, वह खुश है या परेशान? दो, कुत्ते को ले जाने वाली स्त्री परेशान क्यों है? तीन, मोटरसाइकिल को तेज़ी से ले जाने वाली लड़की की क्या गलतियाँ हैं? चार, जो दो कारें दिखाई गई हैं, वे किस हालत में हैं?
पाँच, साइड लेन से आने वाली कार का ड्राइवर क्या कर रहा है? छह व्हील चेयर पर बैठकर सड़क पार करने वाले बूढ़े आदमी की क्या हालत है? सात, सड़क के बीच में कार के पास बड़े बड़े डिब्बे उठाकर चलने वाले आदमी की हालत कैसी है? आठ, डिब्बा उठाने वाला आदमी बौखलाया हुआ क्यों नज़र आ रहा है? संभावित उत्तर, एक, वह स्त्री परेशान है। दो, क्योंकि अचानक एक लड़की मोटरसाइकिल लेकर उसके सामने आ गई, जिससे उसका कुत्ता पीछे की ओर भाग निकला और उसका सामान नीचे बिखर गया। तीन, उसने नियमानुसार हेलमेट नहीं पहना है तथा भीड़ वाली सड़क पर तेज़ी से बाइक चला रही है। चार, दोनों कारें चौराहे पर एक दूसरे से टकरा गई हैं तथा मुख्य सड़क वाली गाड़ी का काफ़ी नुकसान हुआ है। पाँच, ड्राइवर गाड़ी से बाहर अपना शरीर निकालकर चीख रहा है। व्हीलचेयर पर बैठा बूढ़ा व्यक्ति जेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार करना चाह रहा था, पर अचानक गाड़ियों के एक्सीडेंट तथा स्केटिंग करते हुए बच्चे को देखकर वह घबरा गया है। सात बड़े बड़े डिब्बे उठाकर चलने वाला व्यक्ति सड़क के बीच में दुर्घटनाग्रस्त गाड़ियों के पास बौखलाया हुआ खड़ा है। आठ, एक तो उसके आगे गाड़ियों में टक्कर हुई है तथा मुख्य सड़क से एक साइकिल सवार लड़की तेज़ी से चली आ रही है। अब इन उत्तरों के आधार पर छात्र पूरे चित्र का वर्णन इस प्रकार कर सकते हैं। चित्र वर्णन, यह चित्र एक व्यस्त सड़क का है। चौराहे के पास दो दिशाओं से आने वाली दो गाड़ियाँ आपस में टकरा गई हैं। मुख्य सड़क से आने वाली गाड़ी का काफ़ी नुकसान हुआ है। इस दुर्घटना को देखकर तथा बगल से स्केटिंग करके आते हुए बच्चे को देखकर कि कहीं वह उससे आकर न टकरा जाए व्हील चेयर पर बैठा बूढ़ा व्यक्ति घबरा गया है। इसके अलावा एक व्यक्ति जो सामान के बड़े बड़े डिब्बे उठाकर सड़क पार कर रहा था, मुख्य सड़क से तेज़ी से आती हुई साइकिल सवार लड़की को देखकर एकदम बौखला गया है। दूसरी ओर एक महिला एक हाथ में सामान का पैकेट तथा दूसरे हाथ में अपने कुत्ते की रस्सी पकड़कर सड़क पार करना चाह रही थी। लेकिन जब उसने सामने से एक लड़की को बिना हेलमेट पहने तेज़ी से मोटरसाइकिल लेकर आते हुए देखा तो उसका कुत्ता पीछे की ओर भागने लगा और उसके पैकेट से सामान नीचे गिर गया। वह महिला भी काफ़ी परेशान दिखाई दे रही है। नमूना दो, शेर और चूहा। चित्र एक। चित्र में एक शेर दिखाया गया है जो आराम से सो रहा है। शेर की पीठ पर एक चूहा चढ़ा हुआ है और उछल कूद कर रहा है। चित्र दो, शेर बैठा हुआ है और गुस्से में दिखाई दे रहा है। उसने अपने बाएँ पंजे में चूहे को दबा रखा है। लगता है चूहा गिड़गिड़ा रहा है और शेर से अपनी जान की भीख मांग रहा है।
चित्र तीन। इस चित्र में वही शेर किसी शिकारी द्वारा बिछाए जाल में फंस गया है और बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। चित्र चार। इस चित्र में वही चूहा जिसको शेर ने प्राण दान दिया था, शेर की मदद करने आ गया है। चूहा अपने नुकीले दांतों से जाल को काट रहा है। इस तरह वह शेर को मुक्त करने में मदद कर रहा है। उपर्युक्त चारों चित्रों के आधार पर पूरी कहानी तथा उससे मिलने वाली शिक्षा। कहानी। जंगल में एक शेर आराम से सो रहा था। तभी एक चूहा उसके ऊपर चढ़कर उछल कूद करने लगा। इससे शेर की नींद खुल गई और उसे बहुत क्रोध आया। वह उठा और उसने अपने पंजे से चूहे को दबोच लिया। चूहा गिड़गिड़ाने लगा और शेर से अपने प्राणों की भीख मांगने लगा। शेर को उस पर दया आ गई और उसने चूहे को छोड़ दिया। चूहे ने शेर को धन्यवाद दिया और कहा कि जब कभी उस पर संकट आएगा तो वह उसकी मदद करेगा। एक दिन शेर किसी शिकारी द्वारा बिछाए गए जाल में फंस गया। वह उस जाल से निकलने की कोशिश कर रहा था। तभी वहाँ वही चूहा पहुँचा जिसको उसने प्राण दान दिया था। चूहा शेर को देखते ही पहचान गया और मदद करने के लिए तैयार हो गया। शेर भी चूहे को पहचान गया। फिर चूहे ने अपने नुकीले दांतों से जाल को काट दिया और शेर आज़ाद हो गया। शिक्षा, कर भला, होगा भला।